हिमाचल परदेश के उना में एक गाम में एक तेंदू के गुस आने से दहशत फैल गई है तेंदू ने कई बशों को अपना शिकार बनाया है लेकिन गनीमत ये रही कि बन बिवाग ने बेहोश कर तेंदू को पकड़ लिया जिससे गाम के लोगों ने भी काफी सहयोग दिया है इससे पहले तेंदू गाम के आसपास पेड़ों पर चड़ा रहा जिसके कारण गाम बालों में काफी दिर का महौल रहा हिमाचल परदेश के उना में एक गाम में एक तेंदू के गुस आने से दहशत फैल दी है तेंदू ने कई पशों को अपना शिकार बनाया लेकिन गनीमत ये रही कि बन बिभाग ने बिहोश कर तेंदू को पकड़ लिया है जिसमें गाउं के लोगों ने भी काफी सहयोग किया इससे पहले तेंदू ने गाउं के आसपास पेड़ों पर चड़ा रहा जिसके कारण गाउं वालों में काफी ड़का महोल रहा हलांकि पकड़े जाने से पहले लगी एक चोट के कारण तेंदू की मोथ हो गई विभाग ने किसी गहरे जगम के कारण तेंदू की मोथ की आशंका ब्यद्प की है बही बन विभाग ने पोस्ट माटम कर आगामे कारवाई शुरू कर दी है किया वो पेड़ पे बैठा हुआ था तो ट्रेंक्लाइज करने के बाद जब उसको हमने कैप्चर किया उस तेंदू को तो उसमें ऐसा पाया कि उसके पेट के पिछले हिस्से में एक क्लच वायर की कड़की जिसको ट्रैप कड़की कहते हैं लोकल वाशें ट्रैप उसको किय यह केस था कि स्कार क्या है यहंतिंस का मामलाबी भी हो सकता है क्योंकि ईसके पेट और इसके जो राइट पंजा है, फ्रंट राइट पंजा है, उस पे जो है, वो कलच वायर की ट्रैप हमें मिली है, और इसकी मौत जो है, जो अभी प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिकेशन जो हमारी विटनरी टीम ने की है, वो स्ट्रेस और उस कड़की की बज़े से जो इंजरी हुई है, उसक सक्षिन नाइन के ताइस की अफैर दर्ज करवा दीजिए।